अजातशत्रु को कुनिक या कुनिया के नाम से भी जाना जाता था। वह राजा बिंबिसार के पुत्र थे। उसने अपने पिता से बलपूर्वक मगध का राज्य छीन लिया और उसे बंदी बना लिया। हर्यंका वंश के संस्थापक बिंबिसार की मृत्यु के बाद चार सौ बानवे ईसा पूर्व उनका राज्य अभिषेक हुआ और चार सौ इकसठ ईसा पूर्व में उनके पुत्र उदयन ने उन्हें मार डाला। वह महावीर और गौतम बुद्ध दोनों के समकालीन थे। अजातशत्रु द्वारा एक गांव की किलेबंदी करके पाटलिपुत्र शहर का निर्माण किया गया था। अजातशत्रु ने विजय और विस्तार की नीतियों का पालन किया। कौशल के राजा द्वारा उनकी पुत्री कौशिका देवी को काशी दहेज के रूप में दिया था। वह अजातशत्रु का भाई राज कर रहा था। आपसी मतभेद के कारण अजातशत्रु काशी गया। वहां उनके भाई और कोसल के राजा के साथ युद्ध किया। अजातशत्रु ने काशी पर अधिकार कर लिया और कई छोटे छोटे राज्यों पर भी कब्जा कर लिया। उसने लिच्छवियों के नेतृत्व में वज्जिका लीग के खिलाफ युद्ध लड़ा और वैशाली गणराज्य पर विजय प्राप्त की। उसे वज्जी पर विजय प्राप्त करने में कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। उन्होंने वज्जी महासंघ को विभाजित करने के लिए अपने मंत्री वास्कर की सेवाएं लीं। अजातशत्रु के अधीन मगध उत्तर भारत का सबसे शक्तिशाली राज्य बन गया। अजातशत्रु युद्ध में इस्तेमाल होने वाले दो हथियार रथमुसला और महाशिलाकंटक का आविष्कारक है। अजातशत्रु, जिसे कुनिका के नाम से भी जाना जाता है, वह बिंबिसार का पुत्र था। मथुरा सरकारी संग्रहालय में प्राचीन शिलालेख उन्हें वैदेही के पुत्र अजातशत्रु कुनिका के रूप में संदर्भित है। अजातशत्रु की कहानी बौद्ध धर्म के त्रिपिटक और जैन आगमों में मिलती है। अजातशत्रु के जन्म का विवरण दोनों ही परंपराओं में एक जैसा होने के कारण बस सही माना गया है। जैन धर्म के अनुसार अजातशत्रु का जन्म राजा बिंबिसार और रानी चेलना से हुआ था। बौद्ध परंपरा में अजातशत्रु का जन्म बिंबिसार और मेकिंग देवी के रूप में दर्ज है। गौरतलब है कि दोनों ही परंपराओं में दोनों रानियों को वैदेही कहा जाता था। अजातशत्रु ने अपने पिता बिंबिसार की तरह ही राजगृह और चंपा को अपनी राजधानी बनाकर शासन किया, लेकिन लिच्छवी अभियान के दौरान अतिरिक्त सुरक्षा के लिए उन्होंने पाटलिग्राम नामक स्थान पर गंगा नदी के पास एक किलेबंद शहर का निर्माण किया, जो बाद में पाटलिपुत्र की मगध राजधानी बन गया। इसे अब पटना नाम से आधुनिक शहर में बदल दिया गया है।
अपने हिस्से के लिए राजगृह को भी इसके चारों ओर पाँच विशाल पहाड़ियों द्वारा गढ़ दिया गया था और अजातशत्रु ने पत्थर की दीवारों के साथ पहाड़ियों में अंतराल को भरकर इसे अगम्य बना दिया था। उन्हें अपने पिता द्वारा स्थापित प्रशासनिक व्यवस्था और रथ, पैदल सेना, अश्वारोही और हाथियों की चार टुकड़ियों वाली सेना विरासत में मिली थी। अंग विजय के बाद उन्होंने कुछ नौसेना बल भी बनाए रखे। बिंबिसार ने अपने पुत्र अजातशत्रु को अंग और चंपा का राज्यपाल बनाया। अपने पिता के खिलाफ सेन अभियान चलाकर सिंहासन हड़प लिया। कौशल के राजा द्वारा उनकी पुत्री कौशिका देवी को काशी दहेज के रूप में दिया था। वहाँ अजातशत्रु का भाई राज कर रहा था। आपसी मतभेद के कारण अजातशत्रु काशी गया। वहाँ उनके भाई और कोसल के राजा के साथ युद्ध किया। अजातशत्रु ने काशी पर अधिकार कर लिया और कई छोटे छोटे राज्यों पर भी कब्जा कर लिया। मगध में आने वाली सभी जनपदों पर हमला कर उन्हें पुनः राज्य में मिला लिया। उसने लिच्छवियों के नेतृत्व में वज्जिका लीग के खिलाफ युद्ध लड़ा और वैशाली गणराज्य पर विजय प्राप्त की। उसने चेतिया पर भी हमला किया। अंत में उज्जैन राज्य पर हमला किया। अजातशत्रु और वज्जी के लिच्छवी के बीच के झगड़े। अजातशत्रु ने वैशाली शहर पर अपनी पूरी ताकत से हमला कर दिया। उन्होंने इस बार दो नई और अनूठी युद्ध मशीनों को पेश करके अपने हमले की तकनीक में भी सुधार किया। एक गुलेल थी जो दुश्मन रैंकों के बीच अपनी भुजाओं से बड़े बड़े पत्थर फेंक सकती थी और दूसरी एक रथ जैसी मशीन थी जिसमें विशाल गदाएँ या तलवारें जुड़ी हुई थीं, जो चलते समय दुश्मन को काट और काट सकती थीं। एक खूनी संघर्ष के बाद अजातशत्रु ने वृज्जियों की संयुक्त सेना को हरा दिया, जिसे वे अंतिम समय में जुटा सकते थे। उसने राज्य पर कब्जा कर लिया और इसे अपने पहले से बढ़ते साम्राज्य में शामिल कर लिया। इस समय के दौरान वैशाली की एक प्रसिद्ध तवायफ आम्रपाली के बारे में एक किंवदंती सामने आती है, जिसने अजातशत्रु को डेट किया और बाद में गौतम बुद्ध की शिष्या बन गई। इसकी अब ऐतिहासिक साक्ष्यों से पुष्टि नहीं की जा सकती है, लेकिन यह किंवदंती बढ़ी है और समकालीन समय की लोकप्रिय कल्पना पर कब्जा कर लिया है। वृज्जियों के साथ युद्ध को व्यवस्थित होने में काफी समय लगा और कहा जाता है कि अजातशत्रु ने उनके साथ 16 लंबे वर्षों तक संघर्ष किया, लगभग चार सौ चौरासी ईसा पूर्व से चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व तक।
आगे की विजय के अलावा अजातशत्रु ने दो अन्य कारणों से इस राज्य पर आक्रमण किया। वह लिच्छवियों पर क्रोधित था कि वे दोनों राज्यों की सीमा पर स्थित एक गहना खदान की सामग्री को साझा करने के लिए सहमत नहीं हुए थे और जिसे लिच्छवियों ने पहले वादा किया था। दूसरे अजातशत्रु के दो सौतेले भाइयों ने उसकी कुछ कीमती संपत्ति लेकर भागकर उसका गहरा अपमान करने के बाद वैशाली में शरण ली थी। इस सफलता से प्रसन्न होकर अजातशत्रु ने तब अपना ध्यान भारतीय उपमहाद्वीप में उस समय के सबसे शक्तिशाली राज्य अवंती की ओर लगाया, जिसकी राजधानी उज्जैन, आधुनिक मध्य भारतीय राज्य मध्य प्रदेश और पड़ोसी राज्यों के कुछ अन्य हिस्से थी। इतिहासकारों द्वारा दर्ज अजातशत्रु की मृत्यु का विवरण उनके पुत्र उदयन के हाथों चार सौ इकसठ ईसा पूर्व का है। उनकी मृत्यु का लेखा जोखा जैन और बौद्ध परंपराओं के बीच व्यापक रूप से भिन्न है, परंतु दोनों धर्म उनके पुनर्जन्म का दावा करते हैं। बौद्ध धर्म अजातशत्रु का पुनर्जन्म लोहा कुंभिया नामक नरक में होने का दावा करता है। जैन धर्म के अनुसार अजातशत्रु का जन्म राजा बिंबिसार और रानी चेलना से हुआ था। बौद्ध परंपरा में अजातशत्रु का जन्म बिंबिसार और मेकिंग देवी के रूप में दर्ज है। गौरतलब है कि दोनों ही परंपरा अजातशत्रु का उल्लेख जैन और बौद्ध दोनों परंपराओं में मिलता है, परंतु यह सुनिश्चित करना मुमकिन नहीं कि वह बौद्ध धर्म का पालन करता था या जैन धर्म का पालन करता था। अजातशत्रु चाहे जैन हो या बौद्ध, दोनों ग्रंथों में उन्हें संबंधित धर्मों के भक्त के रूप में वर्णित किया गया है। अजातशत्रु ने गौतम बुद्ध से तब मुलाकात की जब उन्हें अपने पिता को मारने की अपनी गलती का एहसास हुआ। उन्होंने उस समय मगध के अपने राज्य में आने वाले अन्य सभी धर्मों के अनुयायियों का भी समर्थन किया। धार्मिक सहिष्णुता में अजातशत्रु ने अपने पिता बिंबिसार का अनुसरण किया, जिन्होंने तपस्वियों के लिए करों को कम करने या वापस लेने के द्वारा विभिन्न धर्मों का समर्थन किया। अजातशत्रु के अधीन मगध में बौद्ध धर्म और जैन धर्म के उदय के कारण ऐसा प्रतीत होता है कि ब्राह्मणवादी धर्म वहां पिछड़ गया था और इसलिए ब्राह्मणों ने मगध को हे दृष्टि से देखा, जैसा कि साहित्य में स्पष्ट है। अजातशत्रु के पास महावीर की दिनचर्या के बारे में रिपोर्ट करने के लिए एक अधिकारी था। उसे बड़े पैमाने पर भुगतान किया गया था। अधिकारी के पास एक विशाल नेटवर्क और सहायक फील्ड स्टाफ था, जिसके माध्यम से उसने महावीर के बारे में सारी जानकारी एकत्र की और राजा को सूचना देता था।
उभय सुत्त में महावीर का चंपानगर आगमन, अजातशत्रु द्वारा उन्हें दिया गया सम्मान, अर्धमागधी भाषा में महावीर द्वारा दिया गया उपदेश आदि पर विस्तृत और प्रकाशमय चर्चा है। समनाफला सुत्त में बताया गया है कि बुद्ध के साथ अपनी पहली मुलाकात, जहां उन्होंने देवदत्त के साथ अपने जुड़ाव के साथ अपनी गलतियों का एहसास किया और अपने ही पिता की हत्या करने की योजना बनाई।
मुझे।
गौतम बुद्ध की मृत्यु उन्हीं के शासनकाल में हुई थी। उन्होंने अंतिम संस्कार के बाद बुद्ध की हड्डियों और राख पर एक विशाल स्तूप बनवाया और अजातशत्रु भी राजगृह की सप्तपन्नी गुफाओं में पहली अजातशत्रु का युग भारतीय इतिहास के संदर्भ में न केवल साम्राज्य निर्माण के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहा, बल्कि गौतम बुद्ध और महावीर वर्धमान जैसे लोगों के एक ही समय में रहने के साथ साथ उनके विभिन्न दर्शनों के साथ कई अन्य तपस्वियों ने भी तपस्या की भावना देखी और दुनिया के व्यापक रहस्यों की जांच। गोर विडाल के उपन्यास क्रिएशन में अजातशत्रु का एक काल्पनिक विवरण दिखाई देता है। वह शारीरिक रूप से सकल और अत्याचारी व्यक्ति के रूप में दर्शाया गया है, जो अत्याचार और नरसंहार करने में प्रसन्न होता है। अजातशत्रु नाम से उनके जीवन पर एक फिल्म रिलीज हुई थी। उन्होंने फिल्म आम्रपाली 1966 में नायक के रूप में भी काम किया, जिसमें सुनील दत्त और वैजयंती माला ने मुख्य भूमिका निभाई। सब्बा राव द्वारा अजातशत्रु शीर्षक से उनके जीवन के बारे में एक किताब।